Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
दोस्तों आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को एंड तक आप लोगों को ज़रूर देखना है। इस वीडियो में हमने पर्सनलाइज एड्स के बारे में बात की है। बहुत सारे लोगों की हमें कंप्लेंट आती है कि उन्होंने क्रोम में कुछ सर्च किया या फिर गूगल में कुछ सर्च किया और उससे रिलेटेड उनको एड्स भी मिलती है, मतलब उससे रिलेटेड जो है रिकमेंडेशन भी आती है। तो किसी भी एक चीज़ पे अगर वो क्लिक भी कर देते तो उससे रिलेटेड उनको फ़ोन आने लगते हैं, मैसेजेस आने लगते हैं और उसके रिलेटेड ही जो है सारे सजेशन आने लगते हैं। फिर वो गूगल के किसी प्रोडक्ट पे जाके सर्च करे तो ऐसा क्यों होता है? आपको ये चीज़ें ना हो, आपके साथ ये चीज़ें ना हो, या फिर पर्सनलाइज एड्स आप कैसे बंद कर सकते हो, ये आज की इस वीडियो में हमने बताया है। तो Android की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग है ये। तो जो लोग जानते हैं पर्सनलाइज एड्स कैसे बंद करते हैं वो लोग वीडियो को स्किप कर सकते हैं, जो लोग नहीं करना चाहते वो भी स्किप कर सकते हैं, लेकिन जो लोग जानना चाहते हैं वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। दोस्तों special talent of blind channel पर काफ़ी इंपॉर्टेंट सी वीडियो अपलोड हो रखी है, आप लोगों को उस वीडियो को जाकर ज़रूर देखना है। कल ही ये वीडियो अपलोड की गई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक हमने दे रखी है। अगर आप इंडिविजुअली रास्ता क्रॉस करना चाहते हो, यानी कि आप अकेले रास्ता क्रॉस करना चाहते हो, सीखना चाहते हो कि एक blind व्यक्ति, एक दृष्टिबाधित व्यक्ति किस प्रकार अकेले अकेले रास्ता क्रॉस कर सकता है और रास्ता क्रॉस करते समय किन किन बातों का ध्यान दिया जाना चाहिए, ये चीज़ें अगर आप सीखना चाहते हो तो नीचे फटाफट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और उस लिंक को जो है ओपन करिए और special talent of blind channel पर वीडियो ज़रूर देखिए। या फिर आप YouTube में सिंपल जाके सर्च भी कर सकते हो स्पेशल टैलेंट ऑफ blind, पहला ही वीडियो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इस वीडियो को भी सभी के साथ शेयर करना है और उस वीडियो को नॉर्मल लोगों के साथ आपको शेयर करना है। जी हाँ दोस्तों, जितना ज़्यादा आप नॉर्मल लोगों के साथ उस वीडियो को शेयर करोगे उतना ज़्यादा जो है जो है हमारा मोटिवेशन बढ़ेगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो शेयर करें। तो मैं हूँ आपका दोस्त Jitu Raj, चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। तो हम लोग ओपन करेंगे सेटिंग को और सेटिंग में चलेंगे हम लोग और देखेंगे किस प्रकार से हमें जो है पर्सनलाइज एड्स जो है बंद करनी है ताकि जो है आपको कोई भी इश्यूज ना हो। तो सेटिंग में चलेंगे हम लोग अपने फ़ोन की।
Settings.
सेटिंग में आने के बाद हमें गूगल में जाना होगा।
Home screen. Advanced features. Left side.
यहाँ पर गूगल का ऑप्शन होगा,
Google. Google services. Account. Google. Google services. Advanced. Google. Google services.
ठीक है। गूगल, गूगल सर्विसेज इस तरह से होगा, आपके फ़ोन में गूगल होगा या फिर गूगल सर्विसेज के नाम से होगा। तो इसको ओपन करेंगे हम।
Google account.
अब यहाँ पर ओपन करने के बाद यहाँ पर आपका, आपको अपना अकाउंट सिलेक्ट करना है। तो मेरा यहाँ पे ऑलरेडी सिलेक्टेड है, हम मैनेज अकाउंट में चलेंगे, इसमें चलेंगे।
Manage your Google account.
Google account.
ठीक है, मैनेजर गूगल अकाउंट में आने के बाद हम यहाँ पर डेटा एंड प्राइवेसी में चलेंगे।
Personal results and search. Google Fit. Personal partner ad. My ad center. Personalized. Partner ad settings. Personalized ads. Home. Review suggestion. Your account is protected. This privacy and person. Manage your data and privacy.
Manage your data and privacy इसमें चलेंगे।
Data and privacy suggestions available. Take the private.
ठीक है, अब यहाँ पर आपको माई एड सेंटर ढूंढना है।
Reviews things you've done and click. Web and app activity. History setting. Web and app locate. YouTube. My app maps. On YouTube. Watch and search history.
स्वाइप करते करते आगे जाना है, सारी YouTube हिस्ट्री, लोकेशन हिस्ट्री सब कुछ मिलेगा आपको यहाँ पर आगे आपको।
Personalized ads. You can choose whether the ads you see on Google services and partner sites are personalized. We protect your privacy. Content from Drive, Gmail, and Photos is never used for any ads purposes.
ठीक है, यहाँ पर हम लोग माई एड्स जो है पर्सनलाइज एड इसको बंद करेंगे।
My Ad Center. Personalized ads on Google. On.
ठीक है, my ad center personalize ads on Google इसको हम बंद करेंगे। अब सबसे पहले ये जान लेते हैं कि इसको बंद कर देने से क्या होगा। देखिए, यहाँ पर जब आप गूगल पे कोई भी सर्च करते हो या फिर यूट्यूब पे कुछ भी सर्च करते हो या फिर प्ले स्टोर पे सर्च करते हो, कहीं भी गूगल की किसी भी एप्लीकेशन में अगर आप सर्च करते हो, है ना, सर्च करते हो, क्रोम पे सर्च करते हो, तो जो आप सर्च करते हो उससे रिलेटेड चीज़ें जो आपको एड्स के थ्रू दिखाई देती है, है ना, एड्स आपको दिखाई देती है। और फिर क्या होता है कि कई कई बार हम लोग उस ऐड पे क्लिक भी कर देते हैं तो उसके अकॉर्डिंग हमें कॉल्स भी आने लगती है, है ना, कॉल्स भी आने लगती है। उसके बाद हमें कई कई बार जो है हमें उसके जो है सजेशन आने लगते हैं, टेक्स्ट मैसेज आने लगते हैं। तो ये सारी चीज़ें ना हो इसलिए आपको इस ऑप्शन को बंद करके रखना है। हाँ, लेकिन अगर आप चाहते हो कि अगर आप कोई एक प्रोडक्ट सर्च कर रहे हो, कर रहे हो और उसके अकॉर्डिंग अगर आपको दूसरा भी प्रोडक्ट देखने के लिए मिले ऐड के थ्रू, तो आप इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हो। लेकिन जो लोग खासे परेशान हो जाते हैं ऐड से, वो लोग यहाँ पर आके इस चीज़ को बंद करके रख सकते हैं। अब इस चीज़ को आप बंद कर दोगे तो आपको एक्स्ट्रा की एड्स वगैरह नहीं आएगी, एक्स्ट्रा के कॉल्स वगैरह नहीं आएंगे, एक्स्ट्रा के जो है वो जो सजेशंस होते हैं वो सब नहीं आएंगे, है ना। कई कई बार जो है आप सर्च कुछ करते हो और बाद में आपको कुछ और रिकमेंडेशन आ जाता है, तो वो सारी चीज़ें जो है आपको नहीं आएंगी। तो हम इस पर क्लिक करेंगे, पर्सनलाइज ऐड, देखिए
Personalized. My Ad Center. Personalized ads on Google. On.
पर्सनलाइज एड ऑन गूगल, इसको ऑन करेंगे, इस पर डबल टैप करेंगे हम लोग तो क्रोम में खुलेगा ये।
Chrome.
ठीक है, क्रोम, क्रोम ओपन हो रहा है।
41%. My Ad Center. 80%.
ठीक है, अब यहाँ पर माई एड सेंटर ओपन हो गया।
My Ad Center. Collapsed. Google Apps. Google account. Personalized ads. Turn off.
यहाँ पर टर्न ऑफ का आपको बटन मिल रहा है, तो सिंपल आप इस पर टर्न ऑफ कर सकते हो। मैं इस पर क्लिक करूँगा टर्न ऑफ पे।
Cancel.
अब टर्न ऑफ पे जैसे ही क्लिक करूँगा तो एक पॉपअप मेन्यू खुलता है, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको वन बाय वन दिखाई देगी। मैं आपको बताता हूँ सारी चीज़ें।
Learn how your ads list setting when your ads make choices you info your new your info won't be used to personalize ad preferences. Go back to the previous preferences made in my ad center will be deleted.
ठीक है,
Your info won't be used to personalize ads, including Your new and existing activity on Google Sites and apps, including your general area while using them. Info from your Google account, such as your age. Choices you make on My Ad Center, such as preferred ad topics and brands.
ठीक है, यहाँ पर टॉपिक्स और ब्रांड्स आप कौन से जो है देख रहे हो,
Ads may seem less relevant. When your info isn't used for ads, you may see fewer ads for products and brands that interest you. This setting affects the ads you see on and off Google. Your ads won't be personalized on Google Sites and apps, nor on sites and apps that partner with Google. Learn how person cancel. Turn off.
Turn off, आप टर्न ऑफ कर सकते हो। यहाँ पर क्या होगा कि जो है आपको जो पर्सनलाइज ऐड है जो आप सर्च कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग जो रिकमेंडेशन वाली ऐड आती है वो सारी जो एड्स नहीं दिखाई देगी, है ना। ऐसा नहीं है कि आपको एड्स नहीं दिखाई देगी, एड्स दिखाई देगी, है ना, एड्स दिखाई देगी लेकिन ज़्यादा नहीं दिखाई देगी, एड्स कम दिखाई देगी आपको थोड़ी, है ना। और जो चीज़ें आपको जो चीज़ें आप सर्च कर रहे हो सिर्फ वही चीज़ें जो है आपको वहाँ पर दिखाई देगी। तो इसको हम टर्न ऑफ करेंगे,
Got it. Personalized ads are now off.
ठीक है। देखिए इसने अनाउंस कर दिया personalise ad is now off. तो आप लोग जो है अपने अकॉर्डिंग जो है सेटअप कर सकते हो।
Stop.
अगर आपको रेगुलर इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, रिकमेंडेशन चाहिए होती है, तो आप इसको ऑन रखें या फिर आप जो है इसको ऑफ करके भी रख सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जो ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी। जिन लोगों की समस्या थी कि अगर वो क्रोम में सर्च करते हैं और फिर वहाँ पर जो है उनके साथ कोई एड्स आती है वो क्लिक कर दिया, उसके रिलेटेड फिर उनको फ़ोन भी आने लगे, जो भी वो कुछ सर्च करते हैं उसके रिलेटेड फ़ोन्स कॉल आने लगे, मैसेजेस आने लगे, तो वो लोग आकर यहाँ पर ये चीज़ बंद करके रख सकते हैं। तो मैं हूँ, उम्मीद करता हूँ आप लोग जो है ये सारी चीज़ें जो है सीख गए होंगे और आप इस तरह से जो है अपनी ऐड को बंद करोगे। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।